तो दोस्तों, OV38 अपडेट के बाद जो Free Fire का सबसे सबसे अच्छा करेक्टर है, यानिकि बेस्ट करेक्टर होने वाला है और वो होने वाला है लियोन करेक्टर, क्योंकि OV38 अपडेट के बाद जन लियोन करेक्टर की एबिलिटी को बहुत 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 जादा boost step मिला है, बहुत जादा increase कर दिया गिया है, तो मतलब OV38 अपडेट के बाद जन लियोन करेक्टर, जन एच्पी किंग होने वाला है, सबसे बेस्ट करेक्टर होने वाला है, क्यों तो क्योंकि आप लियोन करेक्टर की एबिलिटी को गौर से देखिए, क्या-क्या खासिया थे लियोन करेक्टर की एबिलिटी है, यानि कि आफटर OV38 अपडेट के बाद जो न्यू लियोन करेक्टर की एबिलिटी है, उन सारी एबिलिटी को जानते है, तो लियोन करेक्टर की न्यू एबिलिटी में जो सबसे इंपोर्टेंट एबिलिटी है, वो है कि लियोन करेक्टर HP रिक तक रिकवर कर सकता है लेकिन अब देखिए 80HP था ना अब यहां पर आप देखिए कितना HP तक रिकवर कर सकता है अब यहां देखिए मेरे पास कितना HP 140 HP है यहां पर Leon character से मतलब 60HP तक रिकवर किया ठीक ना तो मतलब Leon character ability को यही boost up मिला है कि जहां पहले 30HP अभी 60 HP लियोन करेक्टर रिकवर कर सकता है मतलब बहुत ज्यादा होता है साथ भी बहुत ज्यादा होता है आलोग करेक्टर से भी ज्यादा HP recover कर सकता है Leon character जबकि Leon character एक passive character मतलब कि बहुत ज़्यादा HP recover कर सकता है Leon character मतलब बहुत ज़्यादा OP है उसके बाद और भी benefit मैं आपको Leon character का बताता हूं और भी ability Leon character का मैं भी just बताता हूं तो देखिए आगे अगर Leon character की ability जाने तो जब भी आपको धैमेज़ पड़ेगा चाहे जैसे पड़े आपको फॉलिंग से डैमेज पड़े गिर्नेट से डैमेज़ पड़े जॉन से डामेज़ पड़े यह इनमी मरें आपको जैसे Amelu specify पड़ेगा आपको लियून करेक्टर HP हब भार भी 60 dhp तक हर В बार 60 यह सच्टीफिन करेंग लेकिन साथ एच्बी तक यह लियॉन करेक्टर रीकवर्थ कर सकता है उसके बाद देखिए se11 ända एक ही बाइर चाह 논yll रिकाबर कर देगा उसके बात कि लियॉन करेक्टर का कुछ लिमिटेसन भी है तो मैं आपको आगे लिमिटेसन भी बता देता हूं लियॉन करकिटर करेंगे विधाब करते। falling cut damage, जो किसी तरह cut damage हो, तो Leon character आपको HP recover कर देगा, वो भी maximum 60 HP तक recover कर देगा, लेकिन हर बार आपको 60 HP recover कर कर के नहीं देगा, क्यों नहीं देगा मैं आपको बताता हूँ, तो आप लोग यहाँ screen पर देखें, मेरा कितना HP, 121 HP है, और zone में मैं जाता हूँ, zone में थोड़ा देर गया, मतलब 4-4, 8 HP खतम हुआ, यहाँ देखें मेरा 113 HP है, और तो यहाँ 8 HP खतम हुआ, तो 80 HP recover कर कर के देगा Leon character, ऐसा नहीं कि 60 HP recover कर देगा, आप इस बार देखें, इस बार देखें यहाँ पर solo HP, मतलब 4 सकेंड हम रुखें zone में, तो solo HP खतम हुआ, तो solo HP ही Leon character recover कर के देगा, मतलब आपको जितना damage पड़ेगा, उतना ही HP Leon character recover कर देगा, और maximum 60 HP तक recover करेगा, इसा नहीं कि आपका HP पहले से कम है, तो सब HP recover कर देगा, इसा नहीं करता है Leon character, मतलब जितना आपको damage पड़ेगा, उतना HP आपको recover कर कर के देगा, Leon character, और maximum 60 HP तक recover कर देगा, Leon character, यह थोड़ा सा limitation है Leon character का, एक और limitation है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ, तो आप लोग यहाँ पर देखिए, मैं zone के अंदर जा रहा हूँ, ठीक, मतलब हमको damage पड़ा है, मतलब Leon character को damage पड़ रहा है, लेकिन यहाँ देखिए HP recover नहीं कर रहा है, तो Leon character का दूसरा limitation यही है, कि आपको जब तक damage पड़ते रहेगा, किसी भी तरीकास अगर आपको damage पड़ते रहा है, तो आपको मतलब recover करके नहीं देगा Leon character HP, वाँ के चलिए, आपकी scene में इसे fight कर रहे हैं, आप fight के दोरान आपको HP recover करके नहीं देगा Leon character, मतलब आपको जब तक damage पड़ते रहेगा, तब तक Leon character HP recover करके नहीं देगा, लेकिन जब यह damage बंद हो जाएगा, Leon character, तो 60 HP तो बहुत ज़ादा होता है, मतलब कि OV38 update के बाद जोन Leon character, जोन HP king बन गिया है, मतलब बहुत ज़ादा HP आपको recover करके देगा, बार बार HP recover कर देगा, तो मतलब आपको समझ में आ गया होगा कि OV38 update के बाद, Leon character की नहीं ability किया है, मतलब कि Leon character को जब damage पढ़ेगा, और damage पढ़ने के बाद, जोन यह आपको 60 HP तक recover कर देगा, हार बार 60 HP तो recover नहीं करेगा, लेकिन 60 HP यह नहीं 60 HP तक Leon character recover कर सकता है, यह मतलब Leon character की new ability है, आप्टर OV38 update के बाद, तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आए,